पंकज, देखिए ये तो एक तरीके से माना ही जा रहा था कि इसी तरह का प्रदर्शन आप कार्यकर्ताओं द्वारा किया जाएगा। जब मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी हुई थी तभी भी कुछ ऐसा ही मंजर देखने को मिला था। आज एक बार फिर, और यही आरोप दरअसल लगातार लग रहा है केंद्र सरकार पर कि वो इस तरह की कार्रवाई सिर्फ aam aadmi party पर चोट करने के लिए कर रही है। पंकज, आपको मेरी आवाज मिल रही है?
बिल्कुल, देखिए आपकी आवाज मुझे पहुंच रही है, लेकिन यहाँ पे ये देखिए आप जिस तरह से प्रदर्शनकारियों की भीड़ इकट्ठा हो रही थी उन्हें पूरी तरह से हटा दिया गया है। aam aadmi party के विधायक रोहित मेहरोलिया, जरनैल सिंह और उसके अलावा अखिलेश पति त्रिपाठी, ये वो विधायक है जिन्हें हिरासत में लिया गया। ये देखिए तस्वीरें, ये देखिए ये पार्षद है aam aadmi party की जिन्हें इस वक्त दिल्ली पुलिस यहाँ से हिरासत में लेकर जा रही है। ये देखिए एक्शन, क्योंकि यहाँ पे घोषणा कर दी गई थी कि प्रदर्शनकारी जो हैं वो इस इलाके को खाली कर दे, लेकिन लगातार नारेबाजी कर रहे थे aam aadmi party के समर्थक। इस बीच पुलिस को ये एक्शन लेना पड़ा क्योंकि बैरिकेडिंग कर दी गई है और ऐसे में यहाँ पे ये देखिए नारेबाजी के साथ हिरासत में जाते हुए प्रदर्शनकारी। और तस्वीर आगे देखिए आप, यहाँ पे आपको नजर आएगा कि लगातार इस इलाके को खाली करने की कवायद सुरक्षा बलों द्वारा की जा रही है। उन्हें aam aadmi party दफ्तर की तरफ धकेला जा रहा है। और ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, यहाँ पर अब से कुछ देर पहले सैकड़ों की संख्या में aam aadmi party के प्रदर्शनकारी थे, लेकिन सभी को इस वक्त हटा दिया गया है और एक एक करके सभी प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया जा रहा है। अगर ये पार्टी दफ्तर के भीतर नहीं जा रहे हैं तो उन्हें हिरासत में लेके दिल्ली पुलिस अपने साथ लेकर जा रही है। और यहाँ पे जो तमाम रास्ते थे सामने आप देखिए, वहां पर भी प्रदर्शनकारी नजर आ रहे हैं जो इस इलाके को छोड़कर जा रहे हैं। और ये aam aadmi party का दफ्तर जहां फिलहाल प्रदर्शनकारियों को धकेला जा रहा है, लेकिन तस्वीर आप देखिए पूरा इलाका खाली हो चुका है। जहां पे पुलिस बैरिकेडिंग है, पुलिस है इस इलाके को जहां पे बैरिकेड पे चढ़ के कार्रवाई की जा रही थी, प्रदर्शन किए जा रहे थे, नारे लगाए जा रहे थे, वो अब खाली है। और वही यहाँ पे मंच के नजदीक अब aam aadmi party के तमाम जो कार्यकर्ता है वो पहुंच गए हैं। कुछ विधायकों को यहाँ से जबरदस्ती उठाकर ले जाया गया है और उन्हें बैरिकेड के दूसरी तरफ पहुंचाया, क्योंकि लगातार वो प्रदर्शन करने के लिए आ रहे थे, नारेबाजी कर रहे थे। ये देखिए एक और तस्वीर, यहाँ पे विस्ल बजाकर चेतावनी देने की कोशिश है सुरक्षा बलों की तरफ से कि आप प्रदर्शन स्थल पे मत रहिए, यहाँ से दूर चले जाइए, क्योंकि एक समय सीमा होती है प्रदर्शन करने की, जो समय आपने बताया है उसके मुताबिक ही प्रदर्शन करना होता है। लेकिन अब यहाँ पर मंच से भारत माता की जय के नारे aam aadmi party की तरफ से लगाए जा रहे हैं। आगे आपको हम लिए चलते हैं, आइए ये देखिए तस्वीरें, यहाँ पे aam aadmi party की विधायक भी मौजूद है राखी बिरला। राखी, बताइए क्या यहाँ पर सारे प्रदर्शनकारियों को हटाया जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, ये पूर्ण रूप से तानाशाही है। आप सड़क के ऊपर शांतिपूर्वक तरीके से अपना प्रदर्शन नहीं कर सकते, अपनी बात नहीं रख सकते, अपने ऊपर हो रहे अत्याचार के खिलाफ आप आवाज नहीं बुलंद कर सकते। आप ये बताइए, क्या कर रहे थे आप प्रदर्शनकारी? प्रदर्शनकारी यहाँ पर खड़े होकर सिर्फ अपने ऊपर हो रहे अत्याचार, ये जो ई डी और सी बी आई को हथियार बनाकर जिस प्रकार से अपनी चुनाव की हार की बौखलाहट का प्रदर्शन हो रहा है, उसके खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं। और आप देखिए किस प्रकार से मेरे पीछे ही दर्जनों पुलिस वाले खड़े हैं, खदेड़ रहे हैं, धकेल रहे हैं। अगर यही मोदी साहब की पुलिस और अमित शाह की पुलिस अगर महिलाओं को सुरक्षा दे और हम अपनी जो जिम्मेदारी है उसका निर्वहन करें, तो मुझे लगता है देश के अंदर कानून व्यवस्था और शांति व्यवस्था ज्यादा अच्छी बनेगी।
ये देखिए तस्वीरों में लाइव देखिए, ये देखिए पुलिस यहाँ पे लाइव तस्वीरों में यहाँ पे प्रदर्शनकारियों को लेकर जा रही है। और ये कार्रवाई इसलिए भी है क्योंकि समय सीमा जो दी हुई थी, ये देखिए आगे पुलिस की बस अब यहाँ पर आ चुकी है, हिरासत में लिया जाएगा जो भी प्रदर्शनकारी इस स्थल पर मौजूद रहेंगे। मंच पर तमाम आम आदमी पार्टी के प्रदर्शनकारी समर्थक, नेता, विधायक पहुंच गए हैं। मंच से भारत माता की जय के नारे लगाए जा रहे हैं और एक तरह की घेराबंदी सुरक्षा बलों ने कर ली है, किसी भी प्रदर्शनकारी को आगे नहीं आने दिया जा रहा है। जी सुरक्षा बलों ने दिल्ली।
ठीक है, लगातार वार पलटवार इस बात को लेकर हो रहा है कि केंद्र की ये कार्रवाई दरअसल आम आदमी पार्टी के उन तमाम दिग्गज नेताओं के लिए इसलिए की जा रही है ताकि जो इंडिया गठबंधन है उस पर भी चोट की जा सके, साथ ही आप पार्टी पर भी की जा सके। और इसी को लेकर अब आपको दिखा देते हैं कैसे बीजेपी और आपके नेता एक दूसरे पर आक्रामक हैं।
कैदी तो वो बना ही सकते हैं। हाँ। जब ई डी उनके हाथ में है, सी बी आई उनके हाथ में है, पुलिस उनके हाथ में है, लेकिन सबूत तो दिखाएं। मैं भारतीय जनता पार्टी को चैलेंज कर रही हूं कि वो कल उन्होंने संजय सिंह जी के घर पर रेड की है। मैं उनको कह रही हूं, मैं न्योता दे रही हूं कि संजय सिंह जी का पैतृक घर है सुल्तानपुर में, वहां पे भी जाएं, उनके बैंक के लॉकर में भी जाएं, वो जाएं हर जगह जहां पे संजय सिंह गए हैं पिछले एक साल में, और एक रुपया भी अगर भ्रष्टाचार का मिल जाए ना तो वो दिखाएं।
aam aadmi party की वो सरकार है जो सर से लेके पांव तक भ्रष्टाचार में लिप्त है। इनके कट्टर ईमानदार नेताओं के घर से, सत्येंद्र जैन के घर से तीन करोड़ रुपया कैश, एक पॉइंट आठ के जी गोल्ड, जिसमें एक सौ तैंतीस गोल्ड कॉइन्स बरामद हुए थे। पिछले डेढ़ साल से मनीष सिसोदिया जेल में हैं। देश की कोई कोर्ट कचहरी उनको बेल नहीं दे रही। आज हम यहाँ ये प्रार्थना करने आए हैं कि बापू प्रेरणा बने, आम आदमी पार्टी के नेताओं को सद्बुद्धि प्रदान करे और दिल्ली की जनता को इस भ्रष्ट आम आदमी पार्टी की सरकार से जल्दी मुक्ति मिले।
aam aadmi party कोर्ट में भी लड़ेगी, आम आदमी पार्टी सड़क पर भी लड़ेगी, आम आदमी पार्टी संसद में भी लड़ेगी, लेकिन हमारी लड़ाई सिर्फ मनीष सिसोदिया और संजय सिंह जी की रिहाई की लड़ाई नहीं है।
आज aam aadmi party देश के संविधान को बचाने के लिए लड़ रही है। आज भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि कोई भी उनके खिलाफ बोलेगा, कोई भी उनके खिलाफ आवाज उठाएगा तो उसको उठा के जेल में डाल देंगे, उसके घर पे रेड कर देंगे, उसके बैंक अकाउंट को फ्रीज कर देंगे, उसके लैपटॉप को सीज कर देंगे। तो आज जो ये लड़ाई है ये इस देश के संविधान को बचाने की लड़ाई है।
किसी भी राजनेता का रिपोर्ट कार्ड, उस पर फैसला जनता करती है हर बार चुनाव में। और मैं आपको बता रही हूँ कि दिल्ली की जनता जागरूक हो गई है, क्योंकि aam aadmi party की वो सरकार है जो दिल्ली वासियों ने एंटी करप्शन प्लैंक पे चुनी थी। ये वो थे जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन वाले थे, लेकिन आज ये INDI alliance involve in corruption का अभिन्न अंग बन गए हैं। तो मुझे पूरा का पूरा विश्वास है कि दिल्ली वासी अब जागरूक हो गए हैं और वो अगली बार इस भ्रष्ट सरकार को बिल्कुल नहीं चुनेंगे।
आधारविहीन गिरफ्तारी का क्या मतलब होता है? मतलब यह है कि भाजपा अपने डर को और ज्यादा एक्सपोज करती जा रही है और aam aadmi party का एक एक नेता कट्टर ईमानदार है, कट्टर देशभक्त है। हजार रेडों के बाद एक सबूत नहीं मिलना और फिर भी गिरफ्तारियों का होते रहना इस बात का प्रमाण है कि अब ईडी और सीबीआई को भारतीय जनता पार्टी ने, जैसे पार्टियां जब चुनाव होता है तो अपने अपने स्टार कैंपेनर लॉन्च करती हैं, तो बीजेपी ने ईडी और सीबीआई को अपने स्टार कैंपेनर के तौर पे लॉन्च कर दिया है, क्योंकि उनके पास न सुशासन का दम है, न जनता का आशीर्वाद है, न काडर की ताकत है। वो ईडी सीबीआई के दम पे चुनाव लड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
जो इस पूरे अपना करप्शन का बेनिफिशियरी थी वो aam aadmi party के पास सारा पैसा गया। उन्होंने पंजाब में, गोवा में इलेक्शन लड़ने के लिए पैसे का इस्तेमाल किया। इसलिए जो पैसा गया, जिसके पास में पैसा पहुंचा, वो तो aam aadmi party है। उसके जो अध्यक्ष है, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, वो पूरा मास्टरमाइंड था लिकर पॉलिसी कैसे बने, कैसे दो परसेंट से बारह परसेंट कमीशन हो। तो हमारी ये भी मांग है कि अरविंद केजरीवाल को भी गिरफ्तार करके उससे भी पूछताछ होनी चाहिए।